नया साल आये और घर की दिवार पर नया पंचांग ना दिखे तो कुछ अधूरा सा लगता है। जबलपुर शहर के जोतिस मरमग इस अधूरे पन को दूर कर रहे हैं। यही नहीं जबलपुर के इसी अंदाज ने इस केलेंडर सिटी का भी दरजा दिलाया है। देश भर के हिंदी भाषी राज्यों के लोग जबलपुर से प्रकाशित पंचांग और कैलेंडर के मुरीद हैं। इन पंचांगों का प्रसाट देश भर में एक करोड से भी चादा है। भूमेद रेखा जबलपुर से होकर गुजरती हैं। दुनिया के केंद्र बिंदू करंदी पर होने के कारण यहां की काल गर्णा सटेक है। सूरियोदय, सूरियास्त, निर्धारित समय पर होता है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, 36 गड़, कुजरात, विदर्भ, आदी जबलपुर से प्रकाशित कैलेंडर टंगे नजर आते हैं। शहर के लाला राम लरायन अगरवाल जोतिर्ष के ज्यान में पारंगत थे। कोतवाली में उनके निवास पर पास महुरत एवं तिथियां जानने के लिए लोगों की भीड लगी रहती थी। उन्होंने 1934 में पंचांग को कैलेंडर का स्वरूप देकर 500 प्रतियां प्रकाशित की। इन प्रतियों को उन्होंने लोगों के बीच मुफ्त बाटा। पंचांग की मांग को देखते हुए उन्होंने अगले साल प्रतियों की संख्या और बढ़ा दी। और बाजार में पंचांग लोकार्पित किया। जेवलपूर से प्रकासित होने वाले पंचांग कैलेंडरों का सर्कुलेशन लगातार बढ़ता जा रहा है। आकर्शक कलेवर के साथ सटीक काल गर्णा के कारण देश भर में लोगों की दिन चलिया कईया हिस्सा है। तिथी, तेज, तेवहार से लेकर आवकाश और राशिफल, ग्रहदोश, सुम महुरत देखने के लिए भी इन्हीं पंचांगों का उप्योग होता है। जोतिस से लेकर आवश्चक जानकारियों को खुद में समेटे करीब 12 पेश का जो कैलेंडर आपकी दिवार में साल भर तंगा रहता है। उसे तयार करने के लिए साल भर जैतन करना पड़ता है। हर साल सहायक कंटेंट नया देना होता है और उसे आकरसक का लेवर में प्रस्तुत करना बड़ी चुनाती है। जोतिस की गर्णा में जरासी चूक से केलेंडर की प्रतिष्ठा पर असर पड़ सकता है। केलेंडर की काल गर्णा और कंटेंट के चैन में सावधानी भी बरतनी होती है। जवलपूर गरित और जोतिश के मामले में हमेशा से समरिध रहा है। यहां के जोतिशाचारियों की काल गर्णा सठीक होती है। यहां से प्रकाशित केलेंडर और प्रण्चांग की मांग देश भर में लगातार बढ़ रही है